पाठ तेईस, निबंध लेखन, Essay Writing. गद्य की नई विधाओं में निबंध सबसे अधिक महत्वपूर्ण और विकसित विधा है। निबंध लिखने के लिए अत्यधिक ज्ञान आवश्यक होता है, अतः अत्यधिक अध्ययन की आवश्यकता होती है। निबंध लिखते समय निम्नलिखित बातों पर ध्यान देना आवश्यक है। एक, लेखन शैली तथा प्रवाहपूर्ण भाषा। दो, विषय के प्रति स्पष्ट दृष्टिकोण। तीन, विचारों एवं भावों के क्रम में तारतम्यता। चार, प्रभावशाली अभिव्यक्ति। निबंध के मुख्यतः तीन अंग हैं। क, भूमिका। ख, विस्तार। ग, उपसंहार। क, भूमिका। इसमें विषय की परिभाषा, परिचय आदि का उल्लेख करते हैं। ख, विस्तार। उद्धरण, तर्क एवं उपशीर्षक के द्वारा विषय को विस्तृत रूप में स्पष्ट किया जाता है। ग, उपसंहार। यह निबंध का अंतिम चरण होता है। निबंध का भाव, संकेत इसी पर निर्भर करता है। कुछ निबंध नीचे दिए जा रहे हैं। हमारे राष्ट्रीय पर्व। रूपरेखा। एक, प्रस्तावना। दो, महत्व। तीन, स्वतंत्रता दिवस। चार, गणतंत्र दिवस। पांच, गांधी जयंती। छह, उपसंहार। प्रस्तावना। पर्व हमारे जीवन में उत्साह, उल्लास और आनंद का संचार करते हैं। ये हमारे जीवन की रिक्तता को भरते हैं और नीरसता को कम करते हैं। अतः हमारे जीवन में पर्वों का बहुत महत्व होता है। पर्व कई प्रकार के होते हैं: धार्मिक, सामाजिक, स्थानीय, जातीय तथा राष्ट्रीय। होली, दीपावली, ईद, क्रिसमस आदि किसी धर्म विशेष से संबंध रखते हैं। ओणम, पोंगल आदि स्थान विशेष के पर्व हैं। उसी प्रकार कुछ पर्व ऐसे होते हैं जो किसी धर्म, जाति, स्थान अथवा वर्ग से बंधे नहीं होते। ये सारे पर्व राष्ट्र के पर्व होते हैं। इन्हें राष्ट्रीय पर्व कहते हैं। स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस, गांधी जयंती इसमें प्रमुख हैं। महत्व।
राष्ट्रीय त्योहार उस देश के नागरिकों में देशभक्ति एवं राष्ट्रीय एकता का संचार करते हैं। साथ ही लोगों में स्वतंत्रता, आत्मनिर्भरता की भावना पैदा करते हैं। राष्ट्रीय पर्व प्रतीक होते हैं राष्ट्रीय एकता के, राष्ट्रीय गरिमा के और बलिदानियों की श्रद्धांजलि के। विश्व के सभी देशों में राष्ट्रीय पर्व मनाया जाता है। यह जनजीवन के हर्ष उल्लास, आशा, विश्वास, गौरव और राष्ट्र प्रेम को प्रकट करता है। स्वतंत्रता दिवस 200 वर्षों की गुलामी के बाद 15 अगस्त 1947 को हम स्वतंत्र हुए। तभी से प्रत्येक वर्ष 15 अगस्त को हम स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। हजारों लोगों ने प्राणों की आहुति दी, कितनों ने जेल में यातनाएं सही, कितने ही लोगों ने हंसते हंसते फांसी को गले से लगा लिया। उनका यह त्याग और बलिदान ही स्वतंत्रता का सबेरा ला सका। इस दिन संपूर्ण राष्ट्र में ध्वजारोहण का कार्यक्रम होता है। सभी विद्यालयों, कार्यालयों, विधानसभाओं एवं अन्य सामाजिक स्थलों पर राष्ट्रीय ध्वज फहराया जाता है। विभिन्न सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है। दिल्ली में लाल किले पर प्रधानमंत्री ध्वजारोहण करते हैं और राष्ट्र के नाम संदेश देते हैं। हम राष्ट्र के लिए शहीद हुए बलिदानियों की याद में शहीद स्मारक पर श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। बहुत से देशभक्तों महात्मा गांधी, नेहरू, पटेल, तिलक, लाला लाजपत राय, राजेंद्र प्रसाद, मौलाना आजाद, चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, सुभाष चंद्र बोस आदि को याद किया जाता है, जिनकी बदौलत आज हम स्वाधीनता की सांस ले रहे हैं। गणतंत्र दिवस प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी को हम गणतंत्र दिवस मनाते हैं। 26 जनवरी 1930 को रावी नदी के तट पर पंडित नेहरू जी के नेतृत्व में पूर्ण स्वराज का संकल्प लिया गया। स्वतंत्रता के इतिहास में इस दिन का अत्यधिक महत्व है। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद 26 जनवरी 1950 को हमारे देश का संविधान लागू किया गया। हमारा संविधान प्रजातंत्र पर आधारित है, जिसमें हमारे राष्ट्र के हर नागरिक को समान अधिकार प्राप्त हैं। 26 जनवरी के दिन इंडिया गेट पर विशेष परेड का आयोजन होता है। इसके अतिरिक्त विभिन्न राज्यों की सांस्कृतिक झांकियां, लोक नृत्य, स्कूली बच्चों के कार्यक्रम तथा शास्त्रादि का प्रदर्शन भी होता है, जो बहुत ही आकर्षक और आनंद से पूर्ण होता है।
दिल्ली के विजय पथ पर अपार जनसमूह इसे देखने के लिए एकत्र होता है। गांधी जयंती प्रत्येक वर्ष 2 अक्टूबर के दिन राष्ट्र गांधी जयंती मनाता है। इस दिन राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जन्म हुआ था। उन्होंने अहिंसा को अपना हथियार बनाकर राष्ट्र को स्वाधीनता दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इसके अलावा सामाजिक स्वरूप जैसे छुआछूत, स्त्री शिक्षा, रूढ़िवादी संस्कारों को बदलने में गांधी जी का महत्वपूर्ण योगदान रहा। 30 जनवरी 1948 को गोली मारकर इनकी हत्या कर दी गई थी। इस दिन राजघाट समाधि पर बड़े नेता से लेकर जन सामान्य तक सभी इनको श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। सारे देश में गांधी जयंती पूरी धूमधाम और श्रद्धा से मनाई जाती है। सरकारी संस्थाओं, विद्यालयों आदि स्थानों पर प्रार्थनाएँ, सभाएँ होती हैं। इनके बताए मार्ग पर चलने की शपथ ली जाती है। उपसंहार। इस प्रकार राष्ट्रीय पर्व देश प्रेम, सत्य, अहिंसा, बलिदान एवं प्रजातांत्रिक प्रणाली में विश्वास का प्रतीक बनते हैं। ये हमारे अधिकारों के साथ-साथ हमारे उत्तरदायित्वों एवं कर्तव्यों के प्रति हमें जागरूक बनाते हैं। इसके अतिरिक्त पंडित नेहरू का जन्म दिवस 14 नवंबर बाल दिवस के रूप में, 30 जनवरी शहीद दिवस के रूप में और डॉक्टर राधाकृष्णन का जन्म दिवस 5 सितंबर शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। ये दिन हमें राष्ट्र के विकास एवं उत्थान के लिए हमारे मस्तिष्क एवं हृदय को संकल्पित करते हैं। होली रंगों का त्योहार। रूपरेखा एक, प्रस्तावना। दो, मनाए जाने का समय व कारण। तीन, होलिका दहन। चार, रंगों का त्योहार। पाँच, होली का बाजार। छह, होली के अन्य पहलू। सात, उपसंहार। प्रस्तावना। भारत में मनाए जाने वाले त्योहारों में होली का प्रमुख स्थान है। होली हर्ष, रंग, उमंग और उत्साह का पर्व है।
यह त्योहार प्रतीक है समानता तथा आत्मीयता का। इस दिन सभी बच्चे बूढ़े, अमीर गरीब तन मन से रंगों में सराबोर नजर आते हैं। यह हमारी व्यस्त दिनचर्या, कष्ट, दुख, दुश्मनी को भूलकर खुशियां मनाने और बांटने का दिन होता है। मनाए जाने का समय व कारण। होली फागुन मास की पूर्णिमा के दिन मनाई जाती है। होली के मनाए जाने के पीछे एक पौराणिक कथा है। हिरण्यकश्यप नामक एक नास्तिक राजा था। उसका एक पुत्र था प्रहलाद, जो ईश्वर भक्त था। इससे हिरण्यकश्यप अत्यधिक क्रुद्ध था। राजा ने प्रहलाद को कई बार जान से मारने की कोशिश की, परंतु सफल न हो सका। अंततः राजा ने अपनी बहन होलिका को भक्त प्रहलाद को लेकर अग्नि में बैठने को कहा, क्योंकि होलिका को वरदान था कि अग्नि उसे जला न पाएगी। होलिका प्रहलाद को लेकर आग में बैठ गई। ईश्वर के चमत्कार से होलिका तो आग में जल गई, परंतु प्रहलाद खेलता हुआ बाहर निकल आया। नास्तिकता पर आस्तिकता की इस विजय को प्रतीक के रूप में हर्ष और उत्साह के साथ मनाया जाता है। होलिका दहन। पूर्णमासी की रात लकड़ियां इकट्ठी करके अलग-अलग स्थानों पर होली जलाई जाती है। होलिका दहन इस बात का प्रतीक होता है कि हम अधर्म और बुराई को उसी अग्नि में जलाकर धर्म और अच्छाई का साथ दें। होलिका दहन का एक और कारण माना जाता है। प्राचीन काल में जब किसान नई फसल काटता था तो देवता को भोग लगाता था। उस समय अन्न को भूनकर भोग लगाते थे और सभी मिलकर खाते थे। रंगों का त्योहार, इसे धुलेंडी भी कहते हैं। होलिका दहन की अगली सुबह सभी बूढ़े, बच्चे, छोटे बड़े, अमीर गरीब भेदभाव भूलकर एक दूसरे को रंग गुलाल लगाते हैं। सारे पुराने गिले शिकवे भुलाकर आपस में गले मिलते हैं। बच्चे पिचकारियों से एक दूसरे पर रंग फेंकते हैं और बहुत खुश होते हैं। हर घरों, गलियों में यह दृश्य देखते ही बनता है। दोपहर के बाद नहा धोकर लोग एक दूसरे के घर जाते हैं तथा एक दूसरे को शुभकामनाएं देते हुए गुजिया, मिठाइयाँ और तरह-तरह के पकवान खाते खिलाते हैं।
होली का बाजार। होली करीब आते ही गली की दुकानों से लेकर बड़े-बड़े शोरूम सजने शुरू हो जाते हैं, चाहे वो कपड़े की दुकान हो या फिर मिठाई की। दुकानदारों की ओर से उपभोक्ताओं को आकर्षित करने के लिए तरह-तरह की स्कीम निकाली जाती है। गुजिया के बिना तो होली अधूरी ही मानी जाती है। सभी घरों में गुजिया अलग-अलग किस्मों में उपलब्ध रहती है। रंगों, गुलालों, पिचकारियों से सजी दुकानें सभी का मन मोह लेती हैं। होली के अन्य पहलू। होली खुशी व प्रेम का पर्व है, परंतु इसके साथ कुछ नकारात्मक पहलू भी जुड़े हैं। होली की मौज की आड़ में लड़ाई झगड़े तथा छेड़खानी की घटनाएँ आम हो गई हैं। शराब पीकर लोग मौज मस्ती करते करते लड़ाई झगड़े पर उतर आते हैं। इसके अलावा लोग विभिन्न रासायनिक रंगों का प्रयोग करते हैं, जिससे लोगों की त्वचा, बालों तथा आंखों को नुकसान पहुंचता है। हमें अबीर और गुलाल को ही प्राथमिकता देनी चाहिए। उपसंहार। सादगी और सौहार्दपूर्ण रूप से यदि इस त्योहार को मनाएं तो यह पर्व अपने उद्देश्य की पूर्ति करता है। लोगों के मन में प्रेम का भाव भरकर भेदभाव, ऊंच-नीच, घृणा का भाव दूर करता है। विशेषतः आज के संदर्भ में लोगों को व्यस्तता से समय निकालकर मित्रों और समाज के बीच मिलने का अवसर प्राप्त होता है। परिश्रम का महत्व। रूपरेखा एक, भूमिका। दो, परिश्रम और भाग्य। तीन, परिश्रम और विकास। चार, परिश्रम और सफलता। पांच, शारीरिक और मानसिक परिश्रम। छह, परिश्रम से लाभ। सात, उपसंहार। भूमिका। परिश्रम ही आदर्श जीवन का मूल मंत्र है। इस पृथ्वी पर सभी चेतन प्राणी अपने-अपने कार्यों में लगे रहते हैं। यहाँ तक कि प्रकृति भी अपने कार्य को लगातार करती रहती है। जैसे सूर्य प्रतिदिन समय पर निकलता है, नदियों का जल हमेशा आगे ही बढ़ता रहता है। सभी प्राणी भोजन, आवास के लिए जी जान से जुटे रहते हैं। फिर मानव परिश्रम के बिना कैसे रह सकता है? मानव को सर्वश्रेष्ठ प्राणी बनाने में उसका परिश्रम ही महत्वपूर्ण है।
परिश्रम और भाग्य। मानव परिश्रम से ही अपने भाग्य का स्वरूप बनाता है। कहा भी गया है, सोने वाले व्यक्ति का भाग्य भी सोता है और चलने वाले व्यक्ति का भाग्य भी साथ-साथ चलता है। दुर्बल व्यक्ति अपनी असफलताओं को छिपाने के लिए भाग्य का सहारा लेते हैं। भाग्यवादी व्यक्तियों के लिए दैव दैव आलसी पुकारा कहावत ही सार्थक होती है। कर्म के बजाय भाग्य पर विश्वास रखने वाले व्यक्ति सफल नहीं हो पाते हैं। जिन्हें अपनी योग्यता और शक्ति पर विश्वास नहीं होता, वे लोग भाग्य के दास बनकर रह जाते हैं। शास्त्र में लिखा है, उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथ। है नहीं सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशन्ति मुखे मृगः। अर्थात परिश्रम से ही कार्य सफल होते हैं, मनोकामना से नहीं। जैसे सोए हुए सिंह के मुख में मृग स्वयं प्रवेश नहीं करते, आहार के लिए सिंह को स्वयं पुरुषार्थ करना होता है। परिश्रम और विकास। यदि आज मनुष्य सर्वश्रेष्ठ प्राणी है तो उसके श्रम की वजह से आज विश्व में जो कुछ भी दिखाई दे रहा है वह उसके प्रयास और परिश्रम का ही परिणाम है। जैसे ये सड़कें, बाँध, पुल, कंप्यूटर, गाड़ियाँ आदि। विश्व में कहीं भी नजर डालें, किसी भी राष्ट्र की उन्नति, प्रगति में श्रम ने ही उनके मार्ग प्रशस्त किए हैं। जापान के दो बड़े नगर हिरोशिमा एवं नागासाकी परमाणु बम से नष्ट हो गए थे, परंतु आज जापान विश्व के अधिकतम विकसित एवं संपन्न देशों में से है, जिसका एक ही राज है, वहां के लोगों का सतत परिश्रम। परिश्रम और सफलता। सफलता परिश्रम की तासी है। विश्व में जितने भी सफल एवं महान व्यक्ति हुए हैं, उनकी सफलता के पीछे उनकी प्रतिभा के अतिरिक्त उनका परिश्रम भी है। किसी भी क्षेत्र का उदाहरण लें, विज्ञान, खेल, राजनीति, गायन, अभिनय आदि। विभिन्न क्षेत्रों में लोगों ने अपनी मेहनत के बूते ही झंडे गाड़े हैं। इनमें C V Raman, Edison, Milkha Singh, P T Usha, Lata Mangeshkar, Udit Narayan आदि प्रमुख हैं। सुभाष चंद्र बोस, गांधी जी, लिंकन आदि लोगों ने निरंतर प्रयास करके सफलता और यश प्राप्त किया।
शारीरिक और मानसिक परिश्रम। परिश्रम केवल शारीरिक क्रियाओं से नहीं होता, अपितु मन और बुद्धि से होने वाला श्रम भी परिश्रम कहलाता है। लेखक, निर्देशक, चित्रकार, वैज्ञानिक आदि नवीन विचारों, युक्तियों के द्वारा नए आविष्कार, नए गीत, नई कहानी, नई तकनीक को हमारे जीवन में लेकर आते हैं। परिश्रम से लाभ। परिश्रम ही सफलता का मूल है। यह उन्नति, प्रगति, विकास के मार्ग को प्रशस्त करता है। परिश्रमी व्यक्ति सदा सुखी रहता है। उसे मानसिक प्रसन्नता तो होती ही है, साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति को कोई रोग नहीं होता। जो अकर्मण्य व्यक्ति है, उन्हें दरिद्रता घेरे रहती है और भाग्य भी ऐसे लोगों का साथ छोड़ देता है। उपसंहार। परिश्रमी व्यक्तियों में स्वाभिमान रहता है। अकर्मण्य व्यक्ति परजीवी के समान जीवन यापन करता है। वे छोटे-छोटे संकट में घबरा जाते हैं, जबकि परिश्रमी व्यक्ति हर संकट का डटकर मुकाबला करता है और विजयी होता है। अतः कहा गया है, पुरुष हो पुरुषार्थ करो, उठो सफलता वर तुल्य वरो उठो। अपुरुषार्थ भयंकर पाप है, न उसमें यश है न प्रताप है। समाचार पत्र का महत्व। रूपरेखा। एक, प्रस्तावना। दो, प्रारंभ। तीन, राष्ट्रीय आंदोलन में भागीदारी। चार, लोकतंत्र का आईना। पाँच, ज्ञान वृद्धि का साधन एवं मनोरंजन। छह, व्यापारिक लाभ एवं अन्य सुविधाएँ। सात, उपसंहार। प्रस्तावना। दुनिया और समाज में हो रही घटनाओं की जानकारी जनसामान्य तक पहुँचाने में दो ही माध्यम सहायक होते हैं। पहला इलेक्ट्रॉनिक और दूसरा छपे हुए के रूप में। टीवी, रेडियो, इंटरनेट आदि इलेक्ट्रॉनिक माध्यम हैं, जबकि पत्रिकाएँ एवं दैनिक समाचार पत्र दूसरे प्रकार में आते हैं। समाचार पत्र समाज, देश और दुनिया का चित्रण प्रस्तुत करने का बहुत सशक्त माध्यम है।
प्रारंभ। भारतवर्ष में समाचार पत्रों का इतिहास लगभग दो सदी पुराना है। भारत में पहला समाचार पत्र बंगाल गजट कलकत्ता से सन 1818 में राजा राम मोहन राय द्वारा प्रकाशित हुआ, जो अंग्रेजी में था। धीरे धीरे Hindi तथा स्थानीय भाषाओं में समाचार पत्र प्रकाशित होने लगे। वर्तमान में सैकड़ों समाचार पत्र Hindi व अंग्रेजी में प्रकाशित होते हैं, जिनमें से प्रमुख नाम है Punjab Kesari, Dainik Bhaskar, Indian Express, Times of India, Dainik Jagran, the Pioneer, Hindustan, Hindustan Times, Jansatta, Tribune आदि। राष्ट्रीय आंदोलन में भागीदारी। स्वतंत्रता के लिए राष्ट्रीय आंदोलन में समाचार पत्रों का भारी योगदान रहा है। अंग्रेजी, Hindi एवं स्थानीय भाषाओं के समाचार पत्रों ने विभिन्न स्थानों के नागरिकों को झकझोर कर उन्हें जागृत करने का प्रयत्न किया। गांधी जी के यंग इंडिया और हरिजन की तरह सुरेंद्रनाथ बनर्जी, लाला लाजपत राय, तिलक आदि लोग एक एक समाचार पत्र लेकर आए। लाला जी का पीपल्स और तिलक का केसरी इनमें से प्रमुख हैं। लोकतंत्र का आईना। समाचार पत्र हमारे लोकतंत्र का सजग प्रहरी भी होता है। वह समाज के हर पहलू का चित्रण सभी के सामने करता है। सरकार को जनता के हालचाल और परेशानी का पता चलता है तो जनता को सरकार के कार्यों एवं उपलब्धियों की जानकारी मिलती है। यही कारण है कि आज बड़े से बड़ा आदमी समाचार पत्रों से भयभीत भी रहता है। समाचार पत्र वैश्वीकरण में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, अर्थात यह हमारे समाज को, देश को विश्व से जोड़ते हैं। ज्ञान वृद्धि का साधन एवं मनोरंजन। भिन्न प्रतियोगिताओं में भाग भी लेते रहते हैं। व्यापारिक लाभ एवं अन्य सुविधाएँ। अर्थ पृष्ठ देश विदेश के आर्थिक, औद्योगिक और शेयरों की जानकारी देते रहते हैं, जो कि उद्योग जगत के लिए सबसे महत्वपूर्ण होता है।
समाचार पत्रों में प्रकाशित होने वाले विज्ञापनों का सर्वाधिक लाभ विभिन्न उद्योगों को मिलता है। समाचार पत्रों का व्यापारिक लाभ भी विज्ञापनों से मिलता है। इसके अतिरिक्त हमारी जीवन शैली के हर पहलू में ये सहायक होते हैं, जैसे बेरोजगारों को रोजगार, वधू के लिए वर, किराएदारों को मकान, संपत्ति का क्रय विक्रय, मालिकों को नौकर आदि दिलवाते हैं। इसके लिए विशेष वर्गीकृत पृष्ठ होता है। उपसंहार। चार पांच रुपए के इस अखबार से हमें कितना लाभ है? समाचार पत्र दैनिक, साप्ताहिक, पाक्षिक, मासिक आदि रूपों में होते हैं। कभी-कभी समाचार पत्रों के नकारात्मक पहलू भी देखने को मिलते हैं। कुछ समाचार पत्र सीमित विचारधारा में बंधे होते हैं, जो सरकारी कार्यों की पक्षपातपूर्ण विवेचना करते हैं, लेकिन इन्हें किसी पार्टी विशेष अथवा पूंजीपतियों के स्वार्थ का साधन नहीं बनना चाहिए। समाचार पत्र जनता की आवाज है। इस आवाज का प्रयोग विकास में और बुराइयों तथा कुरीतियों को दूर करने में ही करना चाहिए। भ्रष्टाचार और समाज। रूपरेखा। एक, प्रस्तावना। दो, भ्रष्टाचार एक मानवीय दुर्बलता। तीन, भ्रष्टाचार के रूप। चार, भ्रष्टाचार का बढ़ता क्षेत्र। पाँच, भ्रष्टाचार एवं राजनीति। छह, रोकने के उपाय। सात, उपसंहार। प्रस्तावना। रुपया, पैसा, धन दौलत इंसान की बनाई हुई चीजें हैं, जो आज के संदर्भ में इंसान के लिए सबसे मूल और सर्वोपरि हो गई हैं। इन्हीं से वह यश, सम्मान और भौतिकवादी युग की सभी ऐशो आराम की वस्तुएं खरीद सकता है। इसने भाईचारे, मित्रता, रिश्तों तथा परोपकार को निम्नतर श्रेणी में लाकर खड़ा कर दिया है। धन की आवश्यकता अथवा लोलुपता ही भ्रष्टाचार की जननी बनती है। जीवन के हर क्षेत्र में धन की ही महत्ता है। मूलतः समाज में भ्रष्टाचार का मूल कारण धन ही है। भ्रष्टाचार एक मानवीय दुर्बलता। लोभ एवं स्वार्थ मानवीय स्वभाव की दुर्बलता है, जो हर व्यक्ति में कम अथवा ज्यादा होती है।
आज के भौतिकवादी युग में प्रत्येक व्यक्ति सुख साधन संपन्न होना चाहता है। गरीब अमीर होना चाहता है, अमीर और अधिक अमीर होना चाहता है। प्रगति गलत नहीं है, परंतु प्रगति के लिए अपनाया जाने वाला अल्पमार्ग गलत है। जल्दी एवं बिना मेहनत की सफलता चाहने वाले गलत रास्तों का सहारा लेते हैं। मानव के स्वभाव की एक और दुर्बलता है। हमारे पड़ोसी के पास वस्तुएँ अधिक हैं तो हमारे पास क्यों नहीं? इन्हीं आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए वह रिश्वत लेता है या टैक्स चुराता है या कुछ और। भ्रष्टाचार के रूप। यह प्रायः हमें दो रूपों में दिखाई देता है। एक तो जब कोई भूखा, गरीब आदमी अपनी भूख के लिए चोरी करता है, बढ़ती गरीबी, जनसंख्या, बेरोजगारी के कारण आम आदमी अपने परिवार के जीवन यापन का प्रबंध नहीं कर पाता तो वह गलत तरीकों का प्रयोग करता है। दूसरा रूप है जिसमें धनवान अथवा पूंजीपति जब दूसरे के हिस्से पर अनधिकृत रूप से हक जमाता है तथा दूसरों के अनंत धन की चोरी करते हैं। कभी-कभी दूसरे रूप में धन के बजाय यश, सम्मान अथवा अभिमान ही कारण बनता है। अतः एक में आवश्यकता और दूसरे में लोभ और स्वार्थ ही भ्रष्टाचार को जन्म देते हैं। भ्रष्टाचार का बढ़ता क्षेत्र। भ्रष्टाचार के मामले में विश्व में भारत का स्थान काफी ऊपर है। पूरे देश में ही भ्रष्टाचार का बोलबाला है। शायद ही कोई क्षेत्र इससे अछूता हो। आजादी के बाद भारत ने दो क्षेत्रों में बहुत प्रगति की है, जनसंख्या और भ्रष्टाचार। भ्रष्टाचार के अंतर्गत चीजों में मिलावट, नकली वस्तुओं का उत्पादन, जमाखोरी, चोर बाजारी आदि प्रमुख हैं। यहाँ तक कि सारी अर्थव्यवस्था इन्हीं पर टिकी है। सरकारी नियम इस कुचक्र को तोड़ने में असफल रहे हैं, क्योंकि नियम कानून की रक्षा करने वाले ये सरकारी कर्मचारी ही सबसे बड़े भ्रष्टाचारी हैं। ये बड़े-बड़े घोटाले करते हैं, मगर इनका कुछ नहीं होता। क्लर्क और बाबू छोटी रिश्वत से ही काम चलाते हैं। अर्थात हर व्यक्ति एवं संस्था जहां से भी संभव है इसमें लिप्त हैं।
भ्रष्टाचार एवं राजनीति। भ्रष्टाचार की बात हो तो राजनीति का नाम सबसे पहले आता है। प्रजातंत्र का ढांचा खोखला हो चुका है। सभी राजनैतिक पार्टियाँ एवं उनके प्रत्याशी चुनाव में जीतने के लिए लाखों रुपए खर्च करते हैं तो यह भी चाहते हैं कि जीतने के बाद उससे दो गुनी, चार गुनी रकम तो कमाई जा सके। अपनी सत्ता, अपने अभिमान के लिए वे सांप्रदायिकता, भाषावाद, जातिवाद आदि का खेल खेलते हैं और साधारण जनता मूर्ख बनती रहती है। भ्रष्टाचार का एक और खिलौना रूप है तस्करी। यह तो देश को एवं देश की अर्थव्यवस्था को ही नष्ट कर रहा है। लोगों ने रिश्वत देना एक नियमित व्यवस्था मान ली है। यह समाज का अंग बन गई है। रोकने के उपाय। भ्रष्टाचार को दूर करने का एकमात्र उपाय है नैतिकता। लोगों को नैतिक क्रांति एवं चरित्र निर्माण पर बल देना चाहिए। समाज में नियमों का पालन करने के लिए तथा नैतिक पाठ के लिए परिवार एवं विद्यालय में संस्कार दिए जाने चाहिए। स्वहित के बजाय राष्ट्रहित के लिए उन्हें प्रेरित किया जाना चाहिए। तभी नई पीढ़ी के लोग चोरी व भ्रष्टाचार का निर्भय होकर सामना करेंगे। हमें इसकी शुरुआत सरकार की आलोचना करके नहीं, स्वयं से, अपने परिवार और फिर समाज से करनी होगी। उपसंहार। किसी बड़े अफसर ने कहा है, भ्रष्टाचार अब हमारे खून में नहीं, हमारे हेमोग्लोबिन में शामिल हो चुका है। परंतु सभी जगह ऐसा नहीं है। लोगों में सजगता बढ़ी है। सरकारी तंत्र एवं जनता के बीच पारदर्शिता बढ़ी है। मीडिया क्षेत्र ने भी इस पर शिकंजा कसने के लिए काफी कार्य किया है। बस आगे का रास्ता स्पष्ट है। इस पर चलने की इच्छा चाहिए आपको और हमें। दहेज प्रथा एक सामाजिक अभिशाप। रूपरेखा। एक, प्रस्तावना। दो, दहेज का अर्थ व स्वरूप। तीन, दहेज प्रथा के जन्म के कारण। चार, दहेज प्रथा के भयंकर परिणाम। पाँच, दहेज प्रथा रोकने के उपाय। छह, उपसंहार। प्रस्तावना।
आज समाज को अनेक बुराइयों ने घेर रखा है, जैसे बेरोजगारी, महँगाई, दहेज प्रथा आदि। आज दहेज प्रथा की समस्या ने तो इतना विकराल रूप धारण कर लिया है कि यह समाज के लिए एक विकट समस्या बन गई है। लोग इसे सामाजिक कोढ़ या कलंक के नाम से भी पुकारते हैं। समाचार पत्रों में दहेज के कारण घटित घटनाओं को पढ़कर रोंगटे खड़े हो जाते हैं। दहेज का अर्थ व स्वरूप। दहेज वह संपत्ति है जो माता-पिता अपनी बेटी को विवाह में उपहार स्वरूप स्वेच्छा से देते हैं। प्राचीन काल में कन्या के विवाह के समय वस्त्र, आभूषण आदि दान दिए जाते थे, लेकिन धीरे-धीरे यह प्रथा विकसित होती गई और यह मांग वर पक्ष की ओर से होने लगी। वर पक्ष कार, टीवी, फ्रिज, एसी से लेकर गृहस्थी के पूरे सामान की मांग करते हैं। यदि कन्या का पिता दहेज देने में सक्षम नहीं है तो उसे अपनी कन्या के लिए सुयोग्य वर नहीं मिल पाता। ऐसी दशा में या तो वह कुंवारी रहती है या किसी अयोग्य वर के साथ उसे जीवन गुजारना पड़ता है। आज कन्या के गुणों का कोई महत्व नहीं रह गया है। दहेज प्रथा के जन्म के कारण। दहेज प्रथा भारतीय समाज में कब और क्यों प्रचलित हुई, इस प्रश्न पर अगर विचार करें तो हम देखते हैं कि यह प्रथा अत्यंत प्राचीन है। हिमाचल ने पार्वती के विवाह पर धन दौलत दिया था। तुलसीदास ने कहा है, दान दीन न जाई बखानी। दहेज प्रथा के जन्म के अनेक कारण हैं, जैसे अपनी ही जाति में विवाह करना, समाज में विवाह की अनिवार्यता, सही शिक्षा का अभाव, धन लिप्सा, रूढ़िवादिता, समाज में झूठी मान मर्यादा की रक्षा आदि। दहेज प्रथा के भयंकर परिणाम। दहेज प्रथा की इस विभीषिका ने समाज की नींव को हिलाकर रख दिया है। आज समाज में भाई बहन, पिता पुत्री के रिश्ते में कड़वाहट उत्पन्न हो गई है। समाज में पुत्री के जन्म पर लोगों के चेहरे पर उदासी छा जाती है और लड़की घर में भार स्वरूप समझी जाती है। माँ बाप दहेज पूरा नहीं कर पाते तो परिणाम लड़की को भुगतना पड़ता है। उसे तरह तरह की यातनाएँ दी जाती हैं, उसे जिंदा चला दिया जाता है। जिन माँ बाप के पास दौलत नहीं होती वे अपनी पुत्री का विवाह करने में असमर्थ होते हैं। ऐसे में लड़की में कुंठा की भावना उत्पन्न हो जाती है।
वे आत्महत्या तक कर बैठती हैं। कभी-कभी तो माता-पिता स्वयं निराशा के कारण हताश होकर आत्महत्या कर लेते हैं। आजकल तो कन्या को जन्म लेने के पूर्व ही मार दिया जाता है। आखिर कब तक ऐसा होता रहेगा? दहेज प्रथा रोकने के उपाय। दहेज प्रथा रोकने का काम एक व्यक्ति नहीं कर सकता, क्योंकि अकेला चना फाड़ नहीं फोड़ सकता। इसके लिए समाज में सभी व्यक्तियों को सजग होना पड़ेगा, विशेषकर युवा वर्ग को आगे आना होगा। चूर किए मासूम स्वप्न सब, कन्या का जीवन मुरझाया। ओ मेरे युग के प्रहरी तुम, इस कलंक का करो सफाया। यदि लड़की के विवाह के समय उनके पिता दहेज की मांग करें या लड़की के पिता दहेज देकर विवाह करें, तो ऐसी स्थिति में दोनों को ही विवाह से इनकार कर देना चाहिए। सरकार ने जो कानून बनाया है उसके पालन में सहयोग करना चाहिए। स्कूलों में शिक्षक भी इस क्षेत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। वे युवा वर्ग को दहेज का आदान प्रदान न करने के लिए शिक्षित कर सकते हैं। दहेज प्रथा की समाप्ति के लिए अंतरजातीय विवाहों को बढ़ावा मिलना चाहिए। लड़कियों को उच्च शिक्षा दी जानी चाहिए ताकि वे अपना जीवन निर्वाह कर सकें। तब विवाह उनके लिए अनिवार्य नहीं होगा। उपसंहार। दहेज के दुष्परिणामों को देखते हुए इसे समाप्त करने के लिए कठोर कदम उठाना चाहिए। यदि इसे दूर करने में लापरवाही बरती गई तो समाज की नींव लड़खड़ा जाएगी। इसका अंत होने पर ही हमारे समाज का विकास हो पाएगा। भारतीय किसान। रूपरेखा। एक, प्रस्तावना। दो, सादा जीवन। तीन, श्रम का जीवन। चार, किसानों की दशा। पाँच, दुर्दशा के कारण। छह, सुधारों के उपाय। सात, उपसंहार। प्रस्तावना। भारत की अधिकांश जनसंख्या गाँव में निवास करती है। गांधी जी ने भी कहा है, भारत का हृदय गांवों में बसता है। कृषि ही भारतीय किसानों के जीवन यापन का मुख्य साधन है। इसी कारण भारत को कृषि प्रधान देश कहा जाता है। यहाँ का हर सदस्य धरती से अर्थात कृषि से जुड़ा रहता है। कृषि कार्य करने वाले को कृषक अथवा किसान कहते हैं। ये परिश्रम और सादगी की मूर्ति माने जाते हैं।
सादा जीवन। कृषक बहुत ही सीधा सादा जीवन यापन करते हैं। बनावटीपन, स्वार्थ तथा अभिमान तो उनमें कोसों दूर तक नजर नहीं आता है। इनके वस्त्र सादे होते हैं और मन सच्चा होता है। अत्यधिक सीधेपन अथवा भोलेपन के कारण ये हर किसी पर विश्वास कर लेते हैं और कभी-कभी इन्हें बहुत सी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि जो इनके हृदय में होता है वही मुख में होता है। इनके चरित्र में दोहरापन देखने को नहीं मिलता। श्रम का जीवन। भारतीय किसान का जीवन अत्यंत कठोर होता है। सूर्य की प्रथम किरण के साथ ही वे अपने हल बैल लेकर खेत में पहुँच जाते हैं। सुबह से शाम तक खेतों में कृषि कार्य करते रहते हैं। चिलचिलाती धूप, मूसलाधार वर्षा अथवा कड़कड़ाती ठंड उनके कार्य में बाधक नहीं होते हैं। वे एक निष्काम कर्मयोगी की भांति अपनी कर्म भूमि पर लगे रहते हैं। किसानों की दशा। परिश्रम का जीवन। प्रकृति से निकट होने के कारण वह बीमारियों से दूर रहता है। मनुष्यों के लिए घोर परिश्रम करके वे अन्न पैदा करते हैं, लेकिन मानव समाज को अन्न प्रदान करने वाले किसानों का जीवन बदहाली से जूझता रहता है। देश के अधिकांश किसान गरीबी में ही जीते हैं। खेती के उन्नत साधनों का अभाव होता है। थोड़ी सी जमीन, उसी में खेती के सहारे स्वयं और परिवार का जीवन यापन बहुत ही कष्टप्रद होता है। कच्चे मकान, साधारण कपड़े और साधारण भोजन ही इनके जीवन के अंग हैं। दुर्दशा के कारण। भारतीय किसानों की दुर्दशा का सबसे बड़ा कारण उनकी निरक्षरता और अज्ञानता है, जो विभिन्न अंधविश्वासों को भी जन्म देती है। बढ़ती जनसंख्या का कारण भी अज्ञानता है। बड़े परिवारों के कारण खेत छोटे-छोटे भागों में बांटा जाता है। उनकी अज्ञानता के कारण ही आज भी व्यापारी और जमींदार उन्हें लूटते रहते हैं। इनके अलावा भी किसानों की दुर्दशा के कुछ अन्य मूल कारण हैं, जैसे सरकार द्वारा प्राप्त हो रहे लाभों का ज्ञान न होना, खेती के लिए विकसित तकनीक का ज्ञान न होना, उन्नत बीजों की पहचान न होना आदि। अतः अज्ञानता और निरक्षरता ही इनकी दुर्दशा का मूल कारण है।
सुधारों के उपाय। भारतीय किसानों के विकास के लिए सरकार को, पंचायतों को, संगठनों को और स्वयं किसानों को प्रयास करने होंगे। किसानों की दशा सुधारने के निम्नलिखित प्रयास करने चाहिए। क, शिक्षा। गांवों में सभी के लिए शिक्षा का प्रबंध होना चाहिए। विद्यालयों का निर्माण एवं शिक्षकों का प्रबंध होना चाहिए। बच्चों के अलावा प्रौढ़ों के लिए भी शिक्षा की व्यवस्था की जानी चाहिए। ख, मनोरंजन। मनोरंजन शिक्षा का महत्वपूर्ण साधन हो सकता है। शिक्षाप्रद फिल्मों के माध्यम से वहां कुरीतियों एवं बुराइयों को दूर किया जा सकता है और साथ ही साथ फसल की उच्च तकनीक एवं सरकारी सहायताओं का ज्ञान भी दिया जा सकता है। ग, ऋण की व्यवस्था। सस्ते ब्याज पर आसान ऋण की व्यवस्था होनी चाहिए। घ, स्वास्थ्य। शिक्षा की तरह स्वास्थ्य पर भी विशेष बल देना चाहिए। अच्छे डॉक्टरों और अस्पतालों का प्रबंध होना चाहिए। परिवार नियोजन से लेकर शिशु टीकों की मुफ्त जानकारी उपलब्ध होनी चाहिए। न, लघु उद्योगों का विकास। अल्प बेरोजगारी एवं बेरोजगारी कम करने में कुटीर उद्योग बहुत सहायक सिद्ध हुए हैं। मछली पालन, मुर्गी पालन, मधुमक्खी पालन, बुनाई, सिलाई, चटाई बनाना, अन्य खाद्य पदार्थ बनाना आदि इनमें प्रमुख हैं। ये आर्थिक स्थिरता प्रदान करते हैं और जीवन स्तर बढ़ाते हैं। च, कृषि संबंधी जानकारी देना। कृषि संबंधी जानकारी देने अथवा प्रचारित करने के लिए कृषि विकास केंद्रों की स्थापना होनी चाहिए। उपसंहार। हमारे देश का किसान जो हमारा अन्नदाता है, स्वयं के परिवार के जीवन यापन के लिए संघर्षरत है। सरकार की विभिन्न योजनाओं और प्रयासों के चलते इनके जीवन स्तर में धीरे-धीरे सुधार भी हो रहा है। मेरी प्रिय पुस्तक। रूपरेखा एक, प्रस्तावना। दो, पुस्तक एक औषधि। तीन, तुलसीकृत रामचरितमानस। चार, लोकनायक तुलसीदास। पाँच, उपसंहार।
प्रस्तावना। अज्ञान रूपी अंधकार से निकलकर ज्ञान रूपी प्रकाश के खुले वातावरण में सांस लेने के लिए पुस्तकें ही सर्वश्रेष्ठ माध्यम हैं। अच्छी पुस्तकें हमें पशुता से देवत्व की ओर ले जाती हैं। मानव को मानवता का पाठ पुस्तकों को पढ़कर ही मिलता है। जीवन जीने की कला सीखने में पुस्तकों की सबसे बड़ी उपादेयता है। पुस्तक एक औषधि। किसी भी व्यक्ति की उत्तम साथी पुस्तकें ही होती हैं। इनके पास रहते व्यक्ति स्वयं को अकेला महसूस कर ही नहीं सकता। पुस्तकों के अध्ययन में तल्लीन होने पर वह स्वयं की सुध-बुध तक नहीं रख पाता। कहा जाता है कि श्रेष्ठ पुस्तकें मनुष्य का मार्गदर्शन करती हैं, उसके मस्तिष्क को, उसके विचारों को निखार कर एक औषधि का काम करती हैं। तुलसीकृत रामचरितमानस। मुझे भी पुस्तकें पढ़ने का शौक बचपन से ही था। मैं तरह-तरह के विषयों से संबंधित पुस्तकें पढ़ा करता था, किंतु जिस पुस्तक ने मुझे सबसे अधिक प्रभावित किया वह है श्री तुलसीदास जी द्वारा रचित रामचरितमानस। रामचरितमानस को तुलसीदास जी ने कथा कहने की संवाद शैली में लिखा है। संवादों के माध्यम से मानव की कथा अत्यंत रोचक और ज्ञानवर्धक बन गई है। इस ग्रंथ की भाषा सरल और हृदय को छूने वाली है। उन्होंने मानस में ऐसे प्रसंग रखे हैं जो पाठक के हृदय को छू लेते हैं। राम वनवास, भरत मिलाप, सीता हरण, शबरी प्रसंग, लक्ष्मण को शक्ति लगने पर राम का विलाप आदि अनेक प्रसंग हैं जो सीधे हृदय पर छाप छोड़ते हैं। इस ग्रंथ में सात कांड हैं। बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदरकांड, लंका कांड तथा उत्तरकांड। यह एक ऐसी सत्य कथा है जिसको पढ़ने पर पाठक का मन कभी नहीं उबता। जीवन में रस और ज्ञान का वर्धन इस सत्य कथा द्वारा होता है। यह ग्रंथ अवधी भाषा में लिखा हुआ है। इसकी भाषा में प्रवाह तथा सजीवता दोनों हैं। इसके मुख्य छंद हैं दोहा और चौपाई। इसमें प्रायः सभी रसों का समावेश है। प्रायः सभी अलंकारों का मानस में प्रयोग किया गया है। इससे वर्णन सुंदर, सरल और प्रभावी बन गए हैं। चरित्रों का जितना सजीव व प्रभावशाली चित्रण इस पुस्तक में हुआ है, उतना Hindi के किसी अन्य महाकाव्य में नहीं हुआ है। इस पुस्तक को पढ़ने से पारिवारिक, सामाजिक समस्याओं को दूर करने की प्रेरणा मिलती है। लोकनायक तुलसीदास राम को आदर्श मानव मानकर उनके माध्यम से गृहस्थ, सामाजिक, राष्ट्रीय और धार्मिक जीवन की झांकी दिखाई गई है। राम और सीता जैसे आदर्श पति पत्नी, लक्ष्मण और भरत जैसे भाई, कौशल्या सी माता, हनुमान से सेवक, विभीषण सा मित्र और अयोध्या की प्रजा जैसी जनता किसके हृदय पर अमिट छाप नहीं छोड़ेगी। रामचरितमानस के इन्हीं गुणों के कारण तुलसीदास को लोकनायक कहा और माना गया है। उपसंहार। Hindi साहित्य में रामचरितमानस जैसा दूसरा ग्रंथ नहीं दिखाई देता। इसकी विशेषताओं के कारण ही यह ग्रंथ मुझे सबसे अधिक प्रिय है। मैं जितनी बार इस ग्रंथ को सुनता हूँ या स्वयं से पढ़ने का मौका मिलता है, उतनी बार यह पुस्तक नए अर्थ के साथ मेरे समक्ष आदर्श बनकर प्रस्तुत हो जाती है। इसलिए मेरी यह इच्छा होती है कि जीवन में कम से कम एक बार इस ग्रंथ रामचरितमानस को हर व्यक्ति द्वारा पढ़ा जाना चाहिए। समय का सदुपयोग। रूपरेखा एक, प्रस्तावना। दो, समय का सदुपयोग। तीन, समय का उचित बंटवारा। चार, छात्र जीवन में समय का सदुपयोग। पाँच, उपसंहार। प्रस्तावना। समय अमूल्य है। यदि एक बार यह चला जाता है तो दोबारा मुड़कर वापस नहीं आता। कहा जाता है कि उचित समय पर किया गया जरा सा प्रयास भी फलदायी होता है, किंतु समय के बीत जाने पर लाख कोशिश एवं परिश्रम व्यर्थ जाता है, उसे कोई भी कार्य सिद्ध नहीं होता। जैसे समय से खेत में बोया हुआ बीज अन्न की अपार राशि से घर भर देता है और बिना समय का बोया हुआ बीज मिट्टी में ही दबा रहकर सड़ जाता है।
समय का सदुपयोग। समय के सदुपयोग का अभिप्राय है उन कामों को करना जिनसे हमारी उन्नति हो। इसके ठीक विपरीत समय का दुरुपयोग का मतलब होता है वह काम करना जिनसे हमारी अवनति हो। जैसे हमें विद्यालय का काम करना है और हम उसी कार्य को कर रहे हैं तो इसका अर्थ है कि हम समय का सदुपयोग कर रहे हैं। लेकिन यदि हम विद्यालय का काम करने की जगह खेल रहे हैं या टीवी देख रहे हैं तो समय का दुरुपयोग कर रहे हैं। समय का उचित बंटवारा। संसार में जितने भी महापुरुष हुए हैं, उन्होंने समय को समझा और उसका सदुपयोग किया। कष्टों में समय बिताकर अध्ययन किया तथा लोगों के मार्गदर्शन के लिए अनेक ग्रंथों की रचनाएँ की। विद्यार्थियों को भी अपनी दिनचर्या बना लेनी चाहिए। उन्हें सुबह सूर्योदय से पूर्व बिस्तर छोड़ देना चाहिए। नित्य क्रिया से निवृत्त होकर विद्यालय का कार्य करना चाहिए। उचित समय पर भोजन करके ठीक समय पर विद्यालय पहुँच जाना चाहिए। कक्षा में अध्यापक द्वारा बताई गई बातों को ध्यानपूर्वक सुनना चाहिए तथा समय मिलने पर कमजोर बच्चों की सहायता भी करनी चाहिए। स्वास्थ्य ठीक रखने के लिए व्यायाम भी आवश्यक है। खेल सबसे अच्छा व्यायाम है। इसके साथ दिमाग को तेज रखने के लिए टीवी देखना, पत्र पत्रिकाएँ पढ़ना, समाचार सुनना तथा पढ़ना आदि आवश्यक होते हैं। किंतु इन सभी कार्यों का समय निश्चित होना अनिवार्य होता है। छात्र जीवन में समय का सदुपयोग। अच्छी सफलता वे ही छात्र प्राप्त करते हैं जो समय का सदुपयोग करते हैं। ऐसे छात्र जीवन में उन्नति करते हैं। समय का सदुपयोग न करने वाला व्यक्ति हमेशा पिछड़ जाता है। समय के सदुपयोग के महत्व को बताते हुए कहा गया है कि जिसने बचपन में विद्याध्ययन नहीं किया, युवावस्था में धन नहीं कमाया, प्रौढ़ावस्था में पुण्य कार्य नहीं किए, वह वृद्धावस्था में क्या करेगा? अर्थात जो समय जिस कार्य के लिए उपयुक्त है उसे उसी समय में ही करना जीवन को सार्थक बनाता है। जो समय का लाभ उठाता है वह जीवन में सफल रहता है, किंतु जो लाभ नहीं उठाता वह अंत समय में पश्चाताप अवश्य करता है।
उपसंहार, समय का पाबंद होना भावी जीवन को सफल बनाने एवं सार्थक जीवन की कसौटी पर खरा उतरने की पहचान होती है। इसलिए हमें हर कार्य को एक निश्चित समय पर पूरा करने की आदत डाल लेनी चाहिए, क्योंकि यदि एक बार समय चला गया तो हमें सुधरने का वह कोई भी मौका नहीं देता। कबीरदास जी का यह दोहा कि काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परले होए की बहुरी करे को कब, समय के सदुपयोग की महत्ता को सिद्ध करता है। पुस्तकालय रूपरेखा एक, प्रस्तावना दो, पुस्तकालय तीन, पुस्तकालयों की उपयोगिता चार, पुस्तकालयों के नियम पाँच, पुस्तकों का रखरखाव छह, उपसंहार। प्रस्तावना। पुस्तकालय दो शब्दों से मिलकर बना है, पुस्तक आलय, अर्थात किताबों या पुस्तकों के लिए घर। पुस्तकें मनुष्य की सर्वश्रेष्ठ मित्र होती हैं। पुस्तकों का समूह जिस स्थान पर होता है उसे ही हम पुस्तकालय कहते हैं। यह ज्ञान का सागर होता है, जिसका विशेषतः विद्यार्थियों के जीवन में अत्यधिक महत्व होता है। पुस्तकालय कई प्रकार के होते हैं, जैसे सरकारी पुस्तकालय, संस्थाओं के पुस्तकालय, निजी पुस्तकालय आदि। पुस्तकालय पुस्तकालय किसी भी विद्यालय की पहली जरूरत होती है। इनकी उपयोगिता देखकर प्राचीन काल से ही लोग पुस्तकालय की स्थापना को पुण्य का काम मानते आए हैं। नालंदा और तक्षशिला के विश्वविद्यालयों के पुस्तकालय बहुत विशाल थे। इनमें देश-विदेश के विद्वानों की अनेक पुस्तकें थीं। मुगल शासकों ने हिंदू संस्कृति को नष्ट करने के लिए द्वेषवश इन पुस्तकालयों में आग लगवा दी थी। वह आग महीनों तक जलती रही थी। पुस्तकालयों की उपयोगिता। शरीर को स्वस्थ रखने के लिए जिस प्रकार स्वास्थ्यवर्धक भोजन की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार मस्तिष्क, दिमाग को स्वस्थ और सक्रिय रखने के लिए उत्तम पुस्तकों की आवश्यकता होती है। छापेखाने के आविष्कार हो जाने के कारण तथा विद्या के प्रसार एवं प्रचार बढ़ जाने के कारण तथा लोगों की अध्ययन में रुचि उत्पन्न हो जाने के कारण विविध विषयों पर लिखी पुस्तकें बड़ी तेजी से निकल रही हैं। प्रायः पढ़ने के इच्छुकों के पास इतना पैसा नहीं होता है कि वे सभी पुस्तकें खरीद सकें। पुस्तकालय में उन्हें मनचाही पुस्तकें मिल सकती हैं।
सरकार पुस्तकालयों की स्थापना करती है। न्यायालय न्याय संबंधी पुस्तकालय स्थापित करते हैं। धनी परोपकारी पुस्तकालय स्थापित करते हैं। कुछ धनी व्यक्ति अपना निजी पुस्तकालय स्थापित करते हैं। विश्वविद्यालयों में बड़े-बड़े पुस्तकालय होते हैं। यहाँ बैठकर नए-नए विषयों पर खोज करने वाले नई-नई खोजें करते हैं। महाविद्यालयों में और विद्यालयों में पुस्तकालयों का होना आवश्यक माना जाता है। पुस्तकालयों के नियम। पुस्तकें सही रूप में वापस आ जाएं, इसके लिए प्रतिभूति सिक्योरिटी के रूप में रुपए जमा करने पड़ते हैं। कुछ निश्चित अवधि के भीतर वे पुस्तकें लौटा देनी पड़ती हैं। न लौटाने पर दंड, जुर्माना देना पड़ता है। पुस्तकालय में बैठकर पुस्तक पढ़ने के लिए कुछ नहीं देना पड़ता है। पाठकों से आशा की जाती है कि वह पुस्तकों को सावधानी से पढ़ें, उसके चित्र आदि को ना फाड़ें। पुस्तकों का रखरखाव। एक विषय की पुस्तकें एक या दो अलमारियों में रखी जाती हैं। इन पुस्तकों पर उनका नंबर लिखा जाता है। अच्छे पुस्तकालयाध्यक्ष को उनका ज्ञान होता है। वह पुस्तक मांगने पर तुरंत निकालकर दे देता है। लोकमान्य तिलक ने ठीक ही कहा है, मैं नरक में भी उत्तम पुस्तकों का स्वागत करूंगा, क्योंकि जहां पुस्तकें होंगी स्वर्ग वहीं आ जाएगा। उपसंहार। वास्तव में पुस्तकों को पढ़कर स्वर्गिक आनंद की ही प्राप्ति होती है। पुस्तकें मनुष्य की सच्ची मित्र होती हैं, इसलिए पुस्तकालय से बढ़कर ज्ञान प्राप्ति का अन्य कोई स्थान हो ही नहीं सकता। हम सभी को पुस्तकालय की गरिमा को बनाए रखने के लिए वहां के सभी नियम एवं कानूनों का पालन अपना उत्तरदायित्व समझकर करना चाहिए। पुस्तकालय जाकर पुस्तकों का सदुपयोग करें, उनके पठन पाठन से अपने ज्ञान में वृद्धि करें। हर संभव व्यक्ति या पाठक को यह प्रयास करना चाहिए कि उसकी किसी भी गलती से पुस्तकालय की किसी भी संपत्ति का कोई भी नुकसान न होने पाए।